बिस्मिल्ला है रह्मान रहीम, अस्वाम लेकुम बच्छो, उमीद है आप सब खेरियो से होंगे बिटे आज जो हम आर्टिकल स्टार्ट कर रहे हैं वो है 9th class math और बिटे हम स्टार्ट कर रहे हैं chapter number 5 बिटे जब हम chapter number 5 स्टार्ट कर रहे हैं तो जो chapter number 5 है उसका नेम है हमारे पास factorization, तजजी अब बिटे यह जो factorization है 8th class में आप लोग chapter number 6 में बहुत डिटेल में factorization पढ़के आए हुए हैं chapter number 5 में थोड़ा सा आपने इसका hint लिया कि constants क्या होते हैं सारे चीज़े यहां पर हम लोग बड़ी डिटेल में factorization को discuss करेंगे बिटे अब मुमन जब हमारे जहन में factorization आती है तो बचों के जहन में बस एक ही question आता है वो यह कि factorization में बस हमने में time breaking करनी है बट ऐसा नहीं है बिटे factorization में हमने इसकी further types को discuss करना है हर type को solve करने का तरीका अलाद है इंशालला अभी हम start करते हैं तो हम उसमें detail में देखते हैं कि हमने किस तरीके से क्या क्या कौन कौन सी type factorization की पढ़नी है बिटे सबसे पहले यह कि factorization math में बड़ा important है वो बिटे इसनी important है कि अगर हमारे पास एक बड़ा complex expression है तो बिटे उस complex expression को अरांग सकून से हम क्या करेंगे बिटे उसको simplify expression में reduce कर लेती है अब बिटे फर्स करें कि हमारे पास कोई एक expression है x square plus 5x plus 6 तो बिटे मैं कहता हूँ इसका factor यह है फर्स करें अब बिटे यह एक expression है complicated इस complicated expression से हमने इसको किसमें reduce कर ली एक simplify expression में है अब reduce कैसे किया है यह तो बात की बात है इसका मतबए है कि यह जो x plus 3 है यह भी इसका factor है यह जो x plus 2 है यह भी इसका factor है तो बिटे इसको basically हम क्या कहते है factorization अब बिटे जब हम बात करते है factorization की तो factorization में हम total 5 types को discuss करेंगे exercise no. 5.1 में उसमें बिटे जो पहली टाइप की question है वो कुछ इसतरा के होंगे which is k a प्लस k b प्लस k c इसका ये मत्ब हुआ कि इसमें कोई ना कोई value जो है तीनों में वो क्या होगी बिटे common होगी k a प्लस k b क क c प्लस k c पिटे exercise number 5.1 में हमारे पास 5 questions रें total यह जो type 1 है यह question number 1 है type 2 है question number 2 है type 3 है question number 3 है type 4 है question number 4 है और type 5 है वो हमारे पास है question number 5 हम इन पांच वो टाइप्स को बारी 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 बेटे डिटेल में discuss करेंगे अब सबसे पहले मैं इस type को solve कर रहा हूँ वो है k a plus k b plus k c अब बेटे जब इस type को question लाजेंगे तो हमें पहचान हो जाएगी कि इन में कोई ना कोई value हमने क्या लेनी है simple common लेनी है तो बेटे अगर आप exercise number 5.1 के question number 1 को discuss करेंगे तो ज़रा यहाँ पे देखें अब बेटे मैं इसका solution कर रहा हूँ जब मैं इसका solution कर रहा हूँ तो देखें यह पैरी type के question है इसमें हमारे पास start में values क्या है बेटे जी common है देखें यहां पर 2 है यह 4 multiple of 2 है यह भी 2 है A भी यहां पर भी है यहां पर भी है यहां पर भी है यहां पर भी है तो हमने simple जब इस type के questions को record करने है solve करने है sorry तो बैटे इन type के questions को solve करने के लिए बस हमने simple क्या करना है हमने a count करना है बैटे कि हमने उन में से कोई ना कोई value जो common आ रही है वो common ले लेनी है तो बिटे अगर आप गौर करें यहाँ पर common क्या आ रहा है यहाँ पर common आ रहा है 2AB अब बिटे 2AB इस expression में से बाहर आ गया तो यहाँ पर क्या बचा यहाँ पर बचा C यह minus है तो बिटे जी यह minus इसी तरह 4 को 2 पर divide किया तो 2AB बाहर आ गया बाकी क्या बचा बिटे जी X प्लस 2AB मेरा बाहर आ गया बाकी क्या बचा यहाँ पर D तो बिटे यह simple सा हमारे पास क्या है answer है तो बिटे अगर आप गौर करें तो factorization की type number 1 में हम लोग ने क्या किया जो भी पिटे expression given होगा हमने उसमें से जो value common आ रही है बस वो common लेनी है और जो value बच जाएगी वो हम लोग ने as it is लिख देनी है similarly मैंना पिटा यह question अगर आप देखें तो अगर आप देखें 5 multiple of यह भी 5 है 20 भी multiple of 5 है ABC इसमें भी है इसमें भी है इसमें भी है तो पिटे एक तो तीनों में से क्या common आ रहा है 5 ABC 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 तीनों में है तो मैंने common ले लिया ABC अब पिटे बाकी क्या बचा हमारे रपा देखें 5 common आ गया A common आ गया यहाँ पे 2 B थे 1 B बाहर आ गया 3C थे, 1C बाहर आगया, तो बाकी क्या बचा? बेटे, 2B थी, तो एक बाहर आगया, बाकी बचा 1, 3C थे, एक बाहर आगया, तो बाकी बचा 2, माइनस 10 को डिवाइड करें 5 पे, तो बेटे जी 2, ये क्या बचा? AB square, और इसी तरह 20 को डिवाइड करेंगे, तो बेटे जी 4, बाकी के बचा बेटे जी, A, B बाहर आगया, और C, A square और C, तो बेटे, अगर आगर आप वार करें, तो ये हमारे पार सिंपल सा क्या है, इसका answer है, नौ बेटे, अगर इसके part 5 पे आएं, इसी question number 1 के part 5 पे, तो ज़रा यहां पे देखें, बेटे, part 5 को सबसे वहले, जो बेटे, आप यहां पे देखेंगे, यहां पे मेरा बेटा आप गौर करेंगे, तो देखें, यहां पे दो values की बना, एक पूरी value यह है, और एक पूरी value हमारे पास यह है, सबसे पहले देखें, इस पूरी value में से क्या common आ रहा है, इस पूरी value में से common आ रहा है, x-3y, तो बेटे, x-3y इस पूरे expression में से बाहर आ गया, तो बाकि यहां पे क्या बचा, यहां पे बचा 3x3y, और बेटे, यहां पे क्या बचा, minus 7x2y2, अब बेटे, यहां से मैंने common लेना, तो यहां के x-3y, अब मुरह बेटे, यहां से क्या common आ रहा है, देखे, 3 यहां पे है, यहां पे 7 तो च siniłeजा, non Say, यहां पे x लेक्स लेक्सक्राण, यहां पे y लेक्स हो, तो maximum value x की क्या common आ सकती, x2y, तो बेटे यहांपे क्या बचाओ, यहांपे बचा 3X माइनस, यहांपे क्या बचाओ 7 X स्क्वेर बाहर आगया बाकी बचा 1Y, तो बेटे अगर मैं इसको त्रतीब से थोड़ा से लिख दो, तो यह आजाएगा जी X स्क्वेर Y और बिटे यह आजाएगा x-3y और बिटे यह आजाएगा 3x-7y तो बिटे यह हमारे पास क्या है इसका answer है तो बिटे यह हमारे पास question थे type 1 के question थे जब बिटे यह type 1 के question हमारे पास आए हैं तो मैंने exercise number 5.1 के question number 1 में type 1 के questions में क्या किया, मैंने बेटे इस type 1 के questions में सिर्फ एक काम किया, कि expression में से जो value common थी, मैंने वो value को common ले लिया नौ बेटे, अब हमारे पास आगया question number 2, मैंने आपको भी बताया कि जब हम बाग करते हैं बेटे इनके questions की, तो question number 1 में मैंने type 1 को discuss question number 2 में मैं discuss करूँगा type 2 को, अब बेटे अगर आप इस type 2 में देखेंगे सबसे पहले, तो यहां पे total कितनी values हैं, हमारे पास four values हैं और याद रखने, factorization में जहां पे भी four values आएंगी, वहां पे हम दो-दो का क्या बना लेंगे, बेटे, पेर बना लेते हैं, आप जब आप मेंटर बेकिंग करते हैं तो हमारे पास four values आती हैं तो हम first two का और last two का जो है, वह क्या बना लेते हैं, पेर बना लेते हैं इसी तरह बेटे, अगर मैं यहां पे देखूँ इस type 2 की पहचान अब कैसे करेंगे बेटे, इस type 2 की पहचान अब ऐसे करेंगे कि देखें first two values में से देखें, तो बेटे, first two values में से पहली value common है second two को देखेंगे, तो बेटे, उसमें भी हमारे पास कया है, कोई नौई value common है जैसे इन दोनों में यह common है, इन दोनों में 5A, यह A इस में भी है, A इस में भी है, common, यह देखें, यह type, B इस में भी है, B इस में भी है, common, तो देखें, यह type 2, basically, हमारे पास उसकी form बन गई है, बिटे हमारे पास क्या है, जी 5AX, 5AX, माइनस 3AY, माइनस 5BX, प्लस 3BY, अब जब बिटे मैंने question को solve कहना है, तो यहाँ पे common क्या आ रहा है, मेरे पास, देखें, A इस में है, और A इस में भी है, मैं पहले अगर दो-दो values का pair मना लूँ, तो 5AX, माइनस 3AY, बिटे तीसरी value के साथ माइनस अगर होगा, तो माइ माइनस 3Y, माइनस इन दोने में से क्या common आ रहा है, बिटे, B इस में है, इस में भी, बाकी के रह गया, 5X, माइनस 3Y, याद रखें लें, जब भी हमारे पास 4 values आएंगे factorization की, और मुझे पता कैसे लगेगा, कि मैंने question ठीक किया या नहीं, तो बिटे, यहाँ पे और हमारा क्या आ गया, यह हमारा answer आ गया, नौ बिटे, यहाँ पे हमारे पास ना common लेके लिखा हुए, उसने ज़रा इसको multiply करें, तो यह आदेगा, X square Z, माइनस Y square Z, प्लस X Y square, माइनस X Z square, अच्छा बिटे, यह question बड़ा important question है, यह question important क्यों है, ज़रा देखें, यह question बिटे, कि यहाँ पे पहली value common हमारे पास नहीं है, इसी तरह यहाँ पे देखेंगे common नहीं है, तो मैं इसको अगर common करूंगा, तो यह देखें बिटे, X square Z, और third value, फिर बिटे, यह second value, और फिर यह, मैंने, अब values को क्या कर लिए है, बिटे जी, मैंने values को अभी कठा कर लिए, देखें, बिटे, अगर मैं यहीं पे दो-दो का pair बना लूँ, तो Z common आ रहा है, बाकी के रह जाएगा, X square minus Y square, तो बिटे, अगर आप गोर करें, मेरे पास तो कुछ सनी वापिस आ जाएगा, ठीक है, तो अगर मैं आप इसका pair बनाओ, तो यह आ जाएगा, X square Z plus XY square, minus common ले Z, तो बाकी के रह गया, Y square, plus, बिटे, यह मारे पास आ गया, X, sorry, Z common आया, यह आ गया, Y square, plus, दो Z है, एक Z बाहर आ गया, तो अगर आप गोर करें, यहाँ पर, यहाँ पर same value बनी है, तो बिटे, यह क्या आ जाएगा, X Z plus Y square, बिटे, बाकी के बचा, X minus Z, ठीक हो गया, बिटे, हमारे पास type 2 के question, इस type 2 के questions में, बिटे, हमारे पास total 4 इसके parts है, मैंने 2 करवा दी हैं, आपको, बाकी 2 की आप खुद practice करेंगे, नो बिटे, question number 1 में मैंने discuss किया type 1 को, question number 2 में मैंने discuss किया type number 2 को, अब question number 3 मैं अभी नहीं करवा रहा, वो next lecture में करवाँगा, उसकी reason यह है कि, lecture थोड़ा length ही हो जाएगा, तो मैं type number 4 को discuss कर रहा हूँ, जो कि type number 4 में, बिटे, वो कहता है कि हमेशा formula बनेगा कौन सा, a square minus b square, और आप सब जानते हैं कि a square minus b square, बिटे, किसके equal होता है, वो equal होता है, a plus b into a minus b, तो बिटे, यहाँ पर यह फार्मूला मैंने जब ब बिटे, बिटे, सबसे पहले, अगर आप गोर करें, तो यहाँ से common क्या आ रहा है 3, उसकी reason क्या है, 3 किसी का square नहीं होता, 75 किसी का square नहीं होता, तो बिटे, यह आजएगा x के, minus 75 को 3 पर divide करें, तो 25y square, 3 as it is, अब देखें, यह किसका square बन रहे गया x का, और बिटे, यह कि square बन गया 5y का, तो बिटे, यह किया आ गया, x plus 5y, और बिटे, यह किया आ गया, x minus 5y, तो बिटे, यह देखें, जब हमारे पस type 4 आ जाएगी, तो type 4 की question में हमारे पस कैसे question आ जाएगे, a square minus b square की type के, तो बिटे, हमने इन questions को भी इसी तरीके से क्या कर लेना, solve कर लेना, न इसी वहला question जो मैंने आपको 2 में करवाया, यह भी very important, नौ बिटे सरा multiply करें, तो x square minus x, minus y को y से multiply किया, y square minus minus plus y, अगर आप more करें, तो दो values square की हैं, और दो values linear form में हैं, यानि कि जुनकी power 1, तो अगर मैं square values को इकठा लिखनू, और बिटे, दूसरी values को मैंने कठा लिखनू तो मैं अब इनका पेर इसली बना लूँगा, लें जी मैंने दो दो का क्या बना लिया पेर, तीसरी value के साथ minus है, तो अंदर क्या sign change हो जाएगा, अब बिटे, यह x square minus y square, अगर अब गौर करें तो यह formula बन रहा है, a square minus b square, वो equal होगा, एक दफा plus, एक दफा minus, ठीक होगा ब और बिटे, यह आगे x minus y, नौ, बिटे, यह पूरी एक value है हमारे पास और यह हमारे पास पूरी एक value है, इन पूरी values में से common क्या आ रहा है, x minus y, तो ज़रा गौर करें, यहां से x minus y बाहर आ गया, बाकी क्या बचा, x plus y, यह वला minus, x minus y बिटे जी कहा आ गया, बाहर गया, तो अगर आप बाहर करें, तो बिटे, यह हमारा क्या है, question है, ठीक है बिटे, अच्छा बिटे, अब इस exercise number 5.1 में मैंने इस lecture में discuss किया, question number 1, मैं यहां पे लिख देता हूं, ताकि आप लोगों को याद रहे, question number 1 discuss किया, question number 2 discuss किया, and question number 4 discuss किया, बिटे, इन्शाल्ला next lecture में मैं discuss करूंगा, यहां पे question number 3 को, और जब मैं question number 3 को discuss करूंगा, तो वहां पे हम type 3 के questions को इन्शाल्ला पढ़ेंगे, ठीक है बिटे, उमीद है कि आप इन सब की practice बहुत अच्छे से करेंगे, बहुत शुक्री आपका, thank you so much, अलाफेज.